थॉट ऑफ द डे जब भक्त पूर्ण अंतःकरण से श्री साईं बाबा की भक्ति करने लगता है तो बाबा उसके समस्त कष्टों को दूर कर स्वयं उनकी रक्षा करते हैं। ओम साई राम। टीम SAI POOJA की ओर से मैं प्रीति आप सब भक्तों को शत शत प्रणाम करती हूँ और SAI POOJA CHANNEL पर आप सब भक्तों का स्वागत करती हूँ। टीम SAI POOJA आप सब भक्तों के लिए लेकर आई है बाबा के परम भक्त। आज हम जानेंगे बाबा के परम भक्त दामू अन्ना कासार जी के बारे में और जानेंगे कि उनके जीवन से हमें क्या संदेश मिलता है। तो आइए शुरू करते हैं। दामू अन्ना कासार अहमदनगर में रहते थे। वे संतानहीन थे और बहुत ही दुखी थे। श्री साईं बाबा की कृपा से उन्हें भी एक पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई। दामू अन्ना जी सन 1895 में SHIRDI पधारे थे, जब रामनवमी उत्सव का प्रारंभ ही हुआ था। उसी समय से वे एक जरीदार बढ़िया ध्वज इस अवसर पर भेंट करते तथा वहाँ एकत्रित गरीब भिक्षुकों को भोजन आदि कराया करते थे। एक बार दामू अन्ना कासार जी ने अनाज, गेहूँ, चावल आदि अन्य वस्तुओं का धंधा आरंभ करने का विचार किया। बाबा ने इस विचार को समझा और समझकर उनसे कहा कि तुम पाँच सेर खरीदोगे और सात सेर बेचोगे। इसलिए उन्हें इस धंधे का विचार त्यागना पड़ा। कुछ समय तक अनाजों के दाम बढ़ते गए, परंतु एक दो मास के पश्चात ही सब स्थानों में पर्याप्त वृष्टि हुई, जिसके फलस्वरूप ही भाव अचानक ही गिर गए और दामू अन्ना इस विपत्ति से बाबा के कहने पर चलने से बच गए। बाबा ने उन्हें बड़ी विपत्तियों से बचा लिया। यह देखकर दामू अन्ना जी का साईं चरणों में विश्वास दृढ़ हो गया और वे जीवन पर्यंत बाबा के सच्चे भक्त बने रहे।
एक बार रुई के सौदे में भी बाबा ने दामू अन्ना को इसी प्रकार बचाया और उन्होंने दामू अन्ना जी को कोई हानि नहीं पहुंचने दी। इस प्रकार दामू अन्ना जी का विश्वास बाबा पर और अधिक बढ़ गया। ओम साई राम। तो आज आपको दामू अन्ना जी के जीवन से क्या संदेश मिला? हमें यह संदेश मिला कि बाबा पर पूर्ण विश्वास रखो, बाबा अपने भक्तों को कभी हानि नहीं उठाने देंगे। ओम साई राम। कृपया SAI POOJA CHANNEL के साथ यूं ही जुड़े रहें, क्योंकि कल हम लेकर आएंगे बाबा के एक और परम भक्त के बारे में और जानेंगे कि उनके जीवन से हमें क्या संदेश मिलता है। ओम साई राम। अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक राजाधिराज योगीराज परम ब्रह्म श्री सच्चिदानंद सद्गुरु श्री साईनाथ महाराज की जय। ओम साई राम, जय साई राम।